नमस्कार, आज हम कक्षा छः की संस्कृत के सातवें पाठ, जिसका नाम है bakasya pratikara, हम इस पाठ के अभ्यास को हल करेंगे। तो चलिए पाठ के अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। अभ्यास के पहले भाग में उच्चारणम कुरुत, अर्थात दिए गए शब्दों का उच्चारण करना है। उच्चारण के साथ ही हम इन शब्दों के अर्थों को भी जानेंगे। इन शब्दों को ऊपर से नीचे की ओर पढ़ते हुए पहला शब्द है यत्र, जिसका अर्थ है जहाँ, तत्र अर्थात वहाँ, कुत्र का अर्थ है कहाँ, अत्र यहाँ, और अन्यत्र का अर्थ है दूसरी जगह या कहीं और। दूसरी पंक्ति में यदा, इसका अर्थ है जब, तदा का अर्थ है तब, कदा अर्थात कब, एकदा का अर्थ है एक बार और च का अर्थ है और। तीसरी पंक्ति में अपि, जिसका अर्थ होता है भी, अद्य अर्थात आज, श्वः आने वाले कल को कहा जाता है। इसी प्रकार हयः अर्थात बीते हुए कल को कहा जाता है। प्रातः का अर्थ है सुबह। अंतिम पंक्ति में पहला शब्द है अहर्निशम, जिसका अर्थ है दिन रात। अधुना का अर्थ है अब, एव अर्थात ही, कुतः कहाँ से, और सायं का अर्थ है शाम। अभ्यास के दूसरे भाग में मंजूषातः उचितम अव्यय पदम चित्वा रिक्त स्थानम पूरयत, अर्थात दिए गए अव्यय पदों में से उचित शब्द को चुनकर रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। पहले वाक्य में प्रातः शब्द के साथ पूरा वाक्य बनेगा प्रातः भ्रमणम स्वास्थ्याय भवति, अर्थात सुबह सैर करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। दूसरे वाक्य में सर्वदा अव्यय का प्रयोग होगा और पूरा वाक्य बनेगा सर्वदा सत्यम वद, अर्थात हमेशा सच बोलना चाहिए। अगले वाक्य में कदा का प्रयोग करते हुए पूरा वाक्य बनेगा त्वम कदा मातुल गृहं गमिष्यसि, अर्थात तुम कब मामा के घर जाओगे।
चौथे वाक्य में हम अपि अव्यय का प्रयोग करेंगे। इस प्रकार पूरा वाक्य बनेगा दिनेशः विद्यालयं गच्छति, अर्थात दिनेश विद्यालय जा रहा है। अहम अपि तेन सह गच्छामि, मैं भी उसके साथ जा रहा हूँ। पांचवें वाक्य में हम अधुना का प्रयोग करेंगे। इसके साथ पूरा वाक्य बनेगा अधुना विज्ञानस्य युगः अस्ति, अर्थात अब जो युग चल रहा है वो विज्ञान का युग है। अंतिम वाक्य में अद्य का प्रयोग होगा। पूरा वाक्य बनेगा अद्य रविवासरः अस्ति, अर्थात आज रविवार है। अभ्यास का तीसरा भाग है अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तरं लिखत, अर्थात नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इसमें पहला प्रश्न है शृगालस्य मित्रं क आसीत्, अर्थात सियार का मित्र कौन था? सियार का मित्र एक बगुला था। इस प्रकार इसका उत्तर होगा शृगालस्य मित्रं बकः आसीत्। दूसरा प्रश्न है स्थालीतः क भोजनम न आखादत, अर्थात थाली से भोजन को कौन नहीं खा सका? जैसा कि हमने पाठ में पढ़ा था, हम सभी जानते हैं कि थाली से बगुला भोजन नहीं खा सका था। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर होगा स्थालीतः बकः भोजनम न आखादत। तीसरा प्रश्न है बकः शृगालाय भोजने किम अयच्छत, अर्थात बगुले ने सियार को भोजन में क्या दिया? इसका उत्तर होगा बकः शृगालाय भोजने क्षीरोदनम अयच्छत, अर्थात बगुले ने सियार को भोजन में खीर लाकर दी। अंतिम प्रश्न है शृगालस्य स्वभावः कीदृशः भवति, अर्थात सियार का स्वभाव किस प्रकार का था? इसका उत्तर है शृगालस्य स्वभावः कुटिलः भवति, अर्थात सियार का स्वभाव कुटिल था, अर्थात वो एक दुष्ट बुद्धि वाला प्राणी था। अभ्यास का चौथा भाग पाठात पदानि चित्वा अधोलिखितानां विलोम पदानि लिखत, अर्थात पाठ में से दिए गए शब्दों को चुनकर निम्नलिखित विलोम पदों को लिखिए। जैसा कि उदाहरण स्वरूप पहला शब्द दिया गया है शत्रु, जिसका विलोम पद है मित्रम। इसी प्रकार सुखदम का विलोम शब्द होगा दुखदम। शत्रुता, इसका विलोम पद होगा मित्रता।
अप्रसन्नः, इसका विलोम पद प्रसन्न लिखा जाएगा। दुर्व्यवहार का विलोम पद सद्व्यवहार होता है। सायं का विलोम पद है प्रातः और अंतिम पद असमर्थः, इसका विलोम पद होगा समर्थ। अभ्यास के पांचवें भाग की ओर बढ़ते हैं। मंजूषातः समुचित पदानि चित्वा कथां पूरयत, अर्थात दिए गए शब्दों में से उचित शब्द को चुनते हुए नीचे दी गई कहानी को पूरा कीजिए। इन रिक्त स्थानों के अनुसार दिए गए शब्दों का व्यवस्थित क्रम इस प्रकार होगा। एकदा एकः काकः पिपासितः आसीत्, अर्थात एक बार एक कौवा प्यासा था। स जलम पातुम इतस्ततः अभ्रमत, वह जल पीने के लिए इधर उधर भटका। परम कुत्राणि जलम न प्राप्नोत्, परंतु उसे कहीं भी जल की प्राप्ति नहीं हुई। अन्ते स एकम घटम आपश्यत, अंत में उसने एक घड़ा देखा। घटे स्वल्पम जलम आसीत्, घड़े में थोड़ा सा जल था। अतः स जलम पातुम असमर्थः अभवत्, इसलिए वह उस जल को पीने में असमर्थ रहा, अर्थात उस थोड़े से जल तक उसकी चोंच नहीं पहुंच पाई। स एकम उपायम अचिंतयत, उसने एक उपाय सोचा। स पाषाणस्य खंडानि घटे अक्षिपत, अर्थात उसने पत्थर के टुकड़े घड़े के अंदर डाल दिए। एवं क्रमेण घटस्य जलम उपरि आगच्छत, ऐसा करते हुए घड़े का जल ऊपर आ गया। काकः जलम पीत्वा संतुष्टः अभवत्, अर्थात कौवा जल पीकर संतुष्ट हो गया। परिश्रमेण एव कार्याणि सिद्ध्यन्ति न तो मनोरथैः, अर्थात कार्य परिश्रम से ही पूरे हुआ करते हैं, केवल इच्छाओं से नहीं। अभ्यास का छठा और अंतिम भाग तत्सम शब्दान लिखत, अर्थात दिए गए शब्दों के लिए संस्कृत में शब्द लिखिए। जैसा कि उदाहरण के रूप में दिया गया है सियार। सियार को संस्कृत में शृगालः कहा जाता है। इसी प्रकार कौवा, कौवे को संस्कृत में काकः कहा जाता है। अगला शब्द है मक्खी। मक्खी को संस्कृत में हम मक्षिका कहेंगे। बंदर, बंदर को वानर के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है बगुला। जैसा कि हम पाठ में भी पढ़ चुके हैं, बगुले को संस्कृत में बकः कहा जाता है।
चोंच, चोंच को संस्कृत में चंचु कहेंगे। और अंतिम शब्द है नाक। नाक को संस्कृत में नासिका कहा जाता है। तो ये था कक्षा छः की संस्कृत के सातवें पाठ का अभ्यास। आशा है आपको ये अभ्यास अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।